आधार से निकासी का काम करते हैं, अगर Central Bank of India का निकासी नहीं कर पा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि new application central bank of India का ही आ गया है, जिससे आप आधार कार्ड निकासी कर सकते हैं। जी हाँ, न्यू एप्लीकेशन जो कि Central Bank of India का आधार निकासी की हर समस्या का समाधान आपका कर देगा। अगर आप AEPS संचालक हैं तो आधार से निकासी का काम नहीं कर पा रहे तो आज के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि पूरा कंप्लीट जानकारी आपको देने वाले हैं। अगर आप आधार कार्ड से निकासी नहीं कर पा रहे हैं Central Bank का, तो अब आप कर पाएंगे। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो निवेदन है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ एक लाइक डिसलाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपको बता दें कि Central Bank of India का जब आधार निकासी करते हैं तो वहाँ पे invalid transaction का एरर आता है, लेकिन Central Bank of India का इस एप्लीकेशन के थ्रू आप करेंगे ट्रांजेक्शन तो कोई भी समस्या नहीं होगा। डिजिटल जो है ट्रांजेक्शन को बढ़ावा देने के लिए Central Bank of India की तरफ से आधार पे सर्विस चालू किया गया है, जो कि Central Bank of India का ही एप्लीकेशन है। जैसा कि देख पा रहे ये काफ़ी बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है जो कि आप आधार कार्ड से निकासी कस्टमर को दे पाएंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि हम आपको पूरा जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। आधार पे सर्विस के माध्यम से आप आधार कार्ड से कस्टमर का जो है पैसे आ, मतलब ले सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं। ये हालांकि जो ये जो एप्लीकेशन होता है ये कस्टमर के लिए होता है कि आप कोई भी सामान जब बेचते हो तो फिर उससे आप पैसे आधार कार्ड के माध्यम से ये या फिर इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में अवेलेबल है Cent, cent digi pay के नाम से एप्लीकेशन आप देख पा रहे हैं। ये प्ले स्टोर में cent digi pay के नाम से अवेलेबल है। और इस एप्लीकेशन का ख़ास बात यह है कि आप आधार से भी पैसे कस्टमर का विड्रॉल आप आसानी से कर सकते हैं फिंगरप्रिंट की मदद से। इसके अलावा जो है इस एप्लीकेशन से यूपीआई ट्रांजैक्शन भी संभव है, जो कि डिजिटल मतलब ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने के लिए जो कि ये बैंक ने बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन दिया है। तो अभी जैसे कि आप जानते ही हैं कि AEPS संचालक आधार विड्रॉल के माध्यम से ट्रांजैक्शन करने पर invalid transaction एरर आता है Central Bank of India का, लेकिन ये Central Bank of India का जो ये खास है, ये ट्रांजैक्शन करने के लिए एक्चुअल नहीं होता है। आधार पे सर्विस अपने ग्राहकों को सर्विस देने के लिए होता है, यानी कि आप कोई भी आपके कस्टमर आपके शॉप में आते हैं तो वो कुछ भी आपसे परचेस करते हैं तो उनका अमाउंट आप आधार विड्रॉल के थ्रू या फिर यूपीआई के थ्रू ले सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन का फीचर दोनों ही अवेलेबल है। अब यहाँ पे सवाल ये होता है कि ये aadharpay service central bank of India का इस एप्लीकेशन में सबसे ख़ास बात है कि आप ट्रांजैक्शन जो करेंगे उसका ट्रांजैक्शन आईडी से आप यहाँ पे व्यू रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो आप कभी-कभी रिपोर्ट भी देख सकते हैं डेट वाइज, मतलब आपने कौन सा ट्रांजैक्शन कौन सा डेट में करा है, तो वो सारा कुछ आपको यहाँ पे आसानी से दिख जाएगा। और इसको एक्टिवेशन के लिए आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इंडिविजुअल मर्चेंट और कॉरपोरेट मर्चेंट का ऑप्शन है।
अब यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा। इंडिविजुअल मर्चेंट मतलब हुआ कि अगर आप सेल्फ के लिए यूज करते हैं तो वो आपका इंडिविजुअल मर्चेंट के अंतर्गत आ गया। कॉरपोरेट मर्चेंट का मतलब हो गया कि आप मतलब कोई फर्म या कंपनी कुछ है आ, वै, वैसे में आपको यूज करना है तो फिर आपको कॉरपोरेट मर्चेंट के अंदर आएगा, जो कि अगर आप करंट अकाउंट वगैरह कुछ यूज करते हैं। इस एप्लीकेशन को यूज करने के लिए मैं फ़िलहाल अभी इंडिविजुअल के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन कोई भी नंबर डाल देने से ये लॉगिन नहीं होगा क्योंकि इसका मर्चेंट आपको बनना पड़ेगा। तो अब सवाल होता है कि मर्चेंट बने कैसे। तो मर्चेंट बनने के लिए ये एक्चुअल में ये बैंक का एप्लीकेशन होता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जब मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के सबमिट कर रहा हूँ तो यहाँ पे लिख रहा है your you you are not registered with use as merchant, please contact to bank central bank of India. मतलब ये एक्टिवेशन के लिए आपको सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के अपने होम ब्रांच में जाना पड़ेगा, तभी आपको मिलेगा। जब आप यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है कॉर्पोरेट मर्चेंट, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, तो दोनों में क्लिक करने के बाद सेम मैसेज मिल रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं you are not registered with use as merchant, please contact to bank central bank of India. तो मतलब दोनों ही ये मर्चेंट आधार विड्रॉल आईडी लेने के लिए आपको अपने नज़दीकी ब्रांच से संपर्क करना होगा। इसका कोई डिस्ट्रीब्यूटर नहीं होता है, ये सब दिमाग से बिल्कुल आप निकाल दीजिए, क्योंकि AEPS संचालक को लगेगा कि ये डिस्ट्रीब्यूटर डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू नहीं मिलेगा, ये बैंक के थ्रू आपको मिलता है और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का एक कस्टमर आप होंगे तभी मिलेगा। ऐसा नहीं कि मतलब किसी को भी दे देगा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में जाने से। ये एक्चुअल में सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के कस्टमर के लिए होता है और आप ये इसको मर्चेंट को एक्टिवेशन के लिए आपको सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में जाके मर्चेंट ऑनबोर्डिंग आधार पे का भरना पड़ेगा। आशा करता हूँ कि आपको समझ में सारी बातें आ गई होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।